Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed Entrance Exam के hindi के प्रैक्टिस सेट की, जिसके अंदर हमने फ्रेंड्स उपसर्ग एंड प्रत्यय को लिया है। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हो सकता है आपको मेरी वॉइस थोड़ी हार्श लगे तो I am really sorry, क्योंकि आज मैं I am not feeling well, तो हो सकता है कहीं आपको थोड़ा डिस्टर्बेंस भी लगे, तो I am really sorry. चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फर्स्ट है, गुजारा में कौन सा प्रत्यय है। फ्रेंड्स, हमें इसमें बताना है प्रत्यय और उपसर्ग। फ्रेंड्स, मैं आपको बता देती हूँ थोड़ा सा इसके बारे में, प्रत्यय और उपसर्ग के बारे में। तो प्रत्यय वो होते हैं जो शब्दों के बाद जो अक्षर या अक्षर समूह लगाया जाता है उसे प्रत्यय कहते हैं, और उपसर्ग वो होते हैं जिसके आगे हम किसी शब्द को लगाते हैं। तो I hope ये क्लियर होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हमें बताना है गुजारा में कौन सा प्रत्यय है। आओ, आड़ी, अख या आ। तो फ्रेंड्स देखें तो देखिए गुजारून भी नहीं है, आड़ी भी नहीं है, अख भी नहीं है और आ। तो फ्रेंड्स गुजारा में लास्ट में क्या आ रहा है, रा, यानी कि आ की साउंड आ रही है। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी आ। ये उपसर्ग प्रत्यय आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट है, पिटाई में प्रयुक्त प्रत्यय क्या है। हमें बताना है ये पिटाई है, इसमें उपयुक्त प्रत्यय कौन सा है। ऑप्शन है आव, आई, आप और आका। तो पिटाई, ई आ रहा है लास्ट में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें देखने से पता चल गया कि हमारा ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, चुनाव में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन है वी, वा, आ और आव। तो फ्रेंड्स चुनाव की बात की जा रही है। तो फ्रेंड्स देखिए लास्ट में क्या आ रहा है, नाव, यानी कि नाव का मतलब आव। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर। नेक्स्ट आते हैं, संलग्न शब्द में कौन सा उपसर्ग जुड़ा हुआ है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे संलग्न किया हुआ है, इसमें हमें अब उपसर्ग बताना है। तो जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था, उपसर्ग क्या होता है, जिसके आगे शब्द को लगाया जाता है, और इसका जो जब आप उसको अलग-अलग करेंगे तो उन दोनों का मीनिंग जो होना चाहिए वो मतलब उन दोनों का एक पर्टिकुलर मीनिंग भी होना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, संलग्न यानी कि सा प्लस लग्न, ठीक है, तो सन आएगा, सम आएगा, सन आएगा या फिर संक आएगा। तो फ्रेंड्स संलग्न है, ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी सम। नेक्स्ट आते हैं, तो साहस शब्द में उपसर्ग जुड़ा है। हमें बताना है दुस्साहस में कौन सा उपसर्ग जुड़ा हुआ है, दुस, दुर, दुह या फिर दुस। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए दुस। नेक्स्ट है, अवलोकन में प्रयुक्त उपसर्ग है। तो फ्रेंड्स हमें बताना है अवलोकन में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त किया गया है।
अप, अव, अभी या फिर आ। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा इसमें जो लिया गया है वो अव और लोकन अलग है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, निर उपसर्ग में किस शब्द का निर्माण नहीं हुआ है, यानी कि निर से हमें बताना है कौन कौन सा शब्द बनता है और किसका नहीं किया गया। तो देखिए निराकरण, निर शब्द इसमें आ गया, निरपराध, निराज्ञा, निदर्शन, इसमें ना नहीं आ, ना नी आ गया लेकिन रा रह गया, और निर्भय में भी रा आ गया। तो देखिए ऑप्शन सी राइट आंसर है, इसमें निर शब्द का उपयोग नहीं किया गया है। नेक्स्ट आते हैं, पावक शब्द में प्रत्यय बताना है हमें, यानी कि इसके हमें देखना है क्या इसमें जो पावक शब्द इसमें बताया गया है क्या इसमें पीछे लगाया गया है। वक, लास्ट में वक की आवाज आ रही है। तो देखिए ऑप्शन है अक, आख, आई और ती। तो फ्रेंड्स पावक में पीछे अक की आवाज आ रही है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, तैराक में कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन है आकू, आख, अख और अक्कड़। तो फ्रेंड्स तैराक, आख की आवाज आ रही है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, उपसर्ग रहित शब्द कौन सा होगा? ऑप्शंस हैं सुखी, आरुण, उपकरण या फिर निर्विरोध। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें यहाँ पे उपसर्ग शब्द की, तो उपसर्ग में यहाँ पे फ्रेंड्स जो रहित शब्द है वो है ऑप्शन यहाँ पे ए सुखी, क्योंकि फ्रेंड्स अगर हम सु को अलग करेंगे खी से, तो यहाँ पे देखिए खी का कोई अलग मीनिंग नहीं निकलेगा। और यहाँ पे उपसर्ग में क्या होता है, जब आप उन शब्द को अलग करें तो उसका मीनिंग निकलना चाहिए। तो जो उपसर्ग रहित है वो है हमारा सुखी। आ ऋण को करेंगे, अगर आ हटाएंगे तो ऋण का मीनिंग होता है, उप को हटाएंगे तो करण का मीनिंग होता है, और निर् को हटाएंगे तो विरोध होता है। ठीक है, आई होप फ्रेंड समझ में आ रहा होगा आपको। नेक्स्ट है अध्यापिका शब्द में प्रत्यय। तो फ्रेंड्स अब हमें बताना है अध्यापिका में कौन सा प्रत्यय है। ठीक है, का, पिका, आइका और इक्का। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अध्यापिका, इका की आवाज आ रही है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में से किस शब्द में आयन प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? आयन, नारायण, ऋणायन, पंडितायन या धनायन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम बात करें आयन की, तो वो प्रयुक्त हुआ है नारायण में, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, उत्थान शब्द में कौन सा शब्द उपसर्ग है? तो फ्रेंड्स उत्थान की बात करें तो ऑप्शन है उ, उत, उत या फिर उत्था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर उत्थान में अगर हम बात करें उपसर्ग की, तो इसके अंदर उपसर्ग शब्द यूज किया गया है उत, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है? अब हमें बताना है इसमें से कौन सा उपसर्ग रहित है। आपको सेम वही फॉलो करना है कि जब आप उन शब्द को तोड़ेंगे तो उनके मीनिंग निकलने चाहिए। जैसे कि अप अलग किया तो मान का अलग मीनिंग होता है, आ अलग किया तो पना का कोई मीनिंग नहीं होता, आ अलग किया तो वर्ण का मतलब होता है, अप अलग किया तो कीर्ति का मतलब होता है। तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा बी, अपना। नेक्स्ट है, अनुपस्थित शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? अनु, अन, आ या अनुप। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें यहाँ पे अनुपस्थित की, तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा option number A, sorry B, अन। ठीक है। नेक्स्ट है, अधिपति शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे बात करें अधिपति की, तो फ्रेंड्स ऑप्शंस हैं अधि, अधि, अध या फिर अदय। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अधि। ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, उपराष्ट्रपति शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? उप, पति, राष्ट्र या फिर ऊपर। तो फ्रेंड्स उपसर्ग है यानी कि पहले। तो फ्रेंड्स अगर आप इन शब्द को अलग करेंगे तो देखिए उप और राष्ट्रपति का अलग मीनिंग होता है। तो ऑप्शन जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, उप। नेक्स्ट है दुर्जन का उपसर्ग, दुर, दु, दुज या फिर दुरा। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दुर और प्लस जन। ठीक है, अलग अलग करा आपने तो दुर आ गया हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट आते हैं, लापरवाह शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो फ्रेंड्स इसको अलग करिए आप, ला प्लस परवाह। तो देखिए ला, लापर, लाभ और वाह, तो आप खुद समझ गए होंगे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। बहुत सिंपल होते हैं फ्रेंड्स, अगर आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आप इजीली कर सकते हैं। अगर आपने 2 से 3 प्रैक्टिस सेट भी इसके कर लिए तो आप इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट है, सम उपसर्ग से निर्मित शब्द है, संयोग, संविधान, संस्कृत या फिर ये सभी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सम उपसर्ग की। तो फ्रेंड्स देखिए सम उपसर्ग से हमारा संयोग, साको, योग अलग अलग है, सम और विधान अलग होता है, संस और कृत अलग होता है। तो ये डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा, ये सभी हमारे सम से बने हुए शब्द हैं। नेक्स्ट है, कु उपसर्ग से निर्मित शब्द, कु और पात्र, कु और लीन, कुश और कुर्ता। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें राइट की, तो इससे निर्मित शब्द है वो है ए, क्योंकि कु प्लस लीन, लीन का कोई अलग मीनिंग नहीं होता, कुश शाखा भी नहीं होता, ना ही रता का। तो राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कुपात्र।
नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स, हम आज हम ट्वेंटी फिफ्थ तक ही करेंगे क्योंकि आज हम इसको कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे। तो कोशिश कीजिएगा, अगर आपको इसमें फिर भी कोई डाउट लगता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगी इसी वीडियो का अगर आपको डाउट है तो मैं उसको दोबारा से डिस्कस करने की, ठीक है। नेक्स्ट है, निबंध में कौन सा उपसर्ग है? नि, निर, निह या फिर बंध। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर राइट आंसर की बात करें तो निबंध, अगर आप इसको तोड़ेंगे तो होगा नी प्लस बंध, और बंध का अलग मीनिंग होता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रति उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा नहीं है? ऑप्शन है ए प्रतिकूल, प्रतिशत, प्रत्येक या फिर प्रशांत। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें प्रति उपसर्ग से बने शब्द की, तो यहाँ पर देखिए प्रति और कूल होता है अलग अलग, प्रति और शत होता है, प्रत प्लस एक होता है, लेकिन प्रशांत यहाँ पे प्रति यूज नहीं किया गया है, तो डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आते हैं, उत उपसर्ग से बना शब्द बताना है। उत्कर्ष, उत्तराधिकार, उत्तरवर्ती या फिर उत्तरोत्तर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर होगा यहाँ पर, तो वो होगा ऑप्शन नंबर ए उत्कर्ष। नेक्स्ट है, अभ्यागत में कौन सा उपसर्ग है? अभि, अभ्यय, अभय या फिर अभा। तो फ्रेंड्स अगर हम इसके राइट आंसर की बात करें अभ्यागत में, तो उपसर्ग यहाँ यूज किया गया है ए अभी। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आई होप आपको ये क्वेश्चंस पसंद आए होंगे, आपको कुछ मीनिंगफुल लगा होगा, आपको ये वीडियो में जो भी क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए हैं समझ में आए होंगे। और किसी भी तरह का डाउट तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं आपसे और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।